नमस्कार, स्वागत है सभी anganbari बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो anganbari का ऐप है, उस anganbari के ऐप पे एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। इस बदलाव को सभी anganbari बहनों को जान लेना काफ़ी ज़रूरी है। जैसे कि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जो anganbari का ऐप है, जिस पे अब anganbari सेविकाओं को THR वितरण करते समय उसका जो लाइव फ़ोटो है वो आपको इस ऐप के ज़रिए आपको अपलोड करने होंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं आपको इस वीडियो में बताने के लिए, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए, वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा कि कैसे आपको इसको अपडेट करना है, कैसे आप इसमें लाइव फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। तमाम तरह की जो जानकारियां हैं इस वीडियो से आपको देने वाला हूं। जैसे कि देख सकते हैं कि अभी हमने जो anganbari का ऐप है उसको ओपन किया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी यहाँ पे तीन ही ऑप्शन दिए गए हैं। जैसे ही आप इसको अपडेट करेंगे तो इसमें एक नया अपडेट यहाँ पे जोड़ा जाएगा। चलिए कैसे अपडेट करना है इसके लिए आपको बता देते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपके फ़ोन में प्ले स्टोर होगा, इस प्ले स्टोर को आपको सिंपली ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे एक सर्च बार मिलेगा जहाँ पे आपको लिखना है anganbari. anganbari जैसे ही लिखेंगे तो anganbari का जो ऐप है वो आपके सामने इस प्रकार से दिखाई देगा। आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे एक अपडेट आ चुका है। आपको क्या करना है, सिंपली इस आंगन लाभार्थी वेरिफिकेशन का जो ऐप है उसको अपडेट कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो अपडेट है वो वर्जन इसका है 3.6 और यहाँ पे इसको कब अपडेट किया गया है तो 28 दिसंबर 2021 को इस आंगन लाभार्थी वेरिफिकेशन ऐप को अपडेट किया गया है। चलिए हम इसको अपडेट कर देते हैं। ये काफ़ी छोटा अपडेट है। जब तक ये अपडेट होता है आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी नए व्यूअर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको anganbari से जुड़ी जो नई नई जानकारियां हैं वो आपको समय पर मिलती रहे। देखिए हमारा आंगन लाभार्थी वेरिफिकेशन ऐप अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली इसको ओपन कर लेना है। आप जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो तीन ऑप्शन दिए गए थे, यहाँ पे चौथा वाला ऑप्शन भी ऐड कर दिया गया है। चौथा वाला ऑप्शन क्या है, वास्तविक उपस्थिति का भौतिक सत्यापन। तो इस पर हम लोग सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो डेटा है वो आपका नाम वगैरह सारा चीज़ यहाँ पे रहेगा।
फिर उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो वित्तीय महीना आप लोग देख रहे हैं, इस वित्तीय महीना को आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मान लीजिए अभी दिसंबर का महीना चल रहा है, दिसंबर के महीने में हम लोग जितने भी लाभुकों को THR वितरण करेंगे उसका यहाँ पे लाइव फ़ोटो अपलोड करना होगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि एक फ़ोटो का ऑप्शन जोड़ा गया है, इस पर आपको टच करना है और टच करने के बाद लाभुक को खड़ा करके उसका लाइव फ़ोटो लेना है। लाइव फ़ोटो यानी कि जब आप लोग वितरण करेंगे तभी का फ़ोटो इस पर अपलोड होगा। बाकी आप लोग चाहेंगे कि गैलरी से पहले का फ़ोटो इस पर अपलोड करें तो वो फ़ोटो आपका अपलोड नहीं होगा। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे लाभुकों की संख्या भी दर्ज करनी है कि कितने लाभुकों को THR दिए हैं। जितने भी फ़ोटो में लाभुक रहेंगे उनका यहाँ पे संख्या दर्ज करना है। जैसे कि पाँच छः पाँच या छः लाभुक रहेंगे तो पाँच लिख देंगे और छः लाभुक रहेंगे तो छः लाभुक लिख देंगे। जैसे कि एक एक करके उनका फ़ोटो खींचेंगे और यहाँ पे अपलोड करेंगे। अब जैसे कि देखिए फ़ोटो कैसे खींचना है और इसमें क्या-क्या बातें आपको ध्यान रखनी है। जैसे कि फ़ोटो यहाँ पे क्लिक करते समय आपका जो लोकेशन है वो लोकेशन ऑन रहना चाहिए। जैसे कि हम यहाँ पे इसको नीचे खींचते हैं, नीचे खींचने के बाद ये जो लोकेशन का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस लोकेशन को आपको ऑन रखना होगा। जैसे कि आप किस स्थान से अप, अपना THR वितरण कर रहे हैं उसका भी यहाँ पे डाटा अपलोड होगा। जैसे कि अगर आप लोग anganbadi केंद्र से बांट रहे हैं या फिर घर से बांट रहे हैं तो आपका यहाँ से डाटा अपलोड हो जाएगा कि आप किस लोकेशन से इस महीने का THR वितरण की हैं। तो आपका लोकेशन ज़रूर ऑन होना चाहिए, तभी आपका जो फ़ोटो है वो अपलोड होगा। उसके बाद लाइव फ़ोटो लेने के लिए आपको क्या करना है, इस पर आपको एक बार टच कर देना है। चलिए कैसे फ़ोटो लेना है इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। इस फ़ोटो वाले पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि फ़ोटो का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे मैं नाइट में इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे आप लोगों को ऐसा दिखा रहा हूँ। आपको क्या करना है कि आपके anganbadi केंद्र पे सभी लाभार लाभुकों को खड़ा करके एक लाइव फ़ोटो ले लेना है। लेने के बाद यहाँ पे जो टेक फ़ोटो का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरा जो डिटेल्स है वो यहाँ पे चला जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं जीपीएस का यहाँ पे दिया गया है कि जीपीएस के माध्यम से कितना बजे ये फ़ोटो लिया गया है, किस डेट को यहाँ पे फ़ोटो लिया गया है, सारा चीज़ लोकेशन के हिसाब से आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। और जितने भी लाभुक फ़ोटो में रहेंगे उनका संख्या यहाँ पे आपको दर्ज कर देना है। दर्ज करने के बाद यहाँ पे सत्यापन करे वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आपका जो लाइव फ़ोटो है वो सर्वर पे अपलोड हो जाएगा। तो अभी मैं इसको करके नहीं दिखा रहा हूँ, सिर्फ आपको समझा रहा हूँ कि कैसे आपको करना है। इसी प्रकार से आपको जिस महीने THR वितरण करना है उस महीने का फ़ोटो आपको हर महीने इस ऐप के माध्यम से आपको अपलोड करने होंगे।
तो देख सकते हैं कि इस प्रकार से जो नया वाला अपडेट आया हुआ है कि अब आपको लाभार्थियों का जो THR वितरण करना है उनका लाइव फ़ोटो भी आपको इस ऐप के ज़रिए इस पर अपलोड करना होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो से आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी कि कैसे आपको लाइव फ़ोटो अपलोड करना है, कैसे उसका लोकेशन ऑन करना है। सारी जानकारी हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से दे दिया है। वीडियो आप सभी को कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को और भी anganbari बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।